Vaishali more about health में आप सबका स्वागत है। आपके लिए मैं हर रोज़ नया health वीडियो लेके आ रही हूँ, क्योंकि जिसकी इम्यूनिटी अच्छी उसका health अच्छा। आजकल हम देख रहे हैं दुनिया भर में बढ़ती diabetes के मरीजों की संख्या एक बेहद चिंता का विषय बन चुकी है। तो diabetes किसे कहते हैं? तो diabetes यानी कि शर्करा की बीमारी, जिसमें मरीज का शरीर शुगर पर कंट्रोल खो देता है। खून में बढ़ा हुआ अतिरिक्त ग्लूकोज मरीज के शरीर से पेशाब द्वारा बाहर निकलता है, इसे diabetes कहते हैं। आपको पता है क्या, आयुर्वेदिक औषधियाँ बीमारी की जड़ तक पहुँचती है। आयुर्वेदिक माध्यम में मरीज बहुत सहज जीवन का आनंद प्राप्त कर सकता है। शरीर में सभी पेशियों को एक नया जीवन मिलता है। शरीर में नियमित रूप से इंसुलिन का कार्य रहता है। इन सभी सकारात्मक घटकों पर संशोधन कर व आयुर्वेदिक के निर्देशानुसार अनेक बहुमूल्य नैसर्गिक वनौषधियों का उपयोग करके हमारे धन्वंतरी कंपनी ने बनाया है Madhunil Amrut churna और टैबलेट। मधुनील का मतलब क्या है? तो मधुनील मतलब control your diabetes for life. अब हम इसमें क्या जड़ी बूटियाँ है देखेंगे। कालमेघ है, कटुका, कुटजा के मूल, नीम, गुरमर, करेला, जामुन के बीज, डेविल ट्री, ममेजावा और काला जीरा। पहला कालमेघ क्या करता है? तो ये एक नेचुरल एंटीफंगल एंटीबैक्टीरियल वनस्पति है जो हमारे शरीर में पित्त के निर्माण, खून में ग्लूकोज और कोलेस्ट्रॉल की मात्रा पर नियंत्रण रहता है। कटुगा की मूली द्वारा हमारे रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने का कार्य होता है। डायबिटिक नेफ्रोपैथी में इलाज होता है। कुटजा के मूल ये हमारे शरीर में बढ़ी हुई शुगर की मात्रा होने वाले कॉम्प्लिकेशन कम करता है। इसमें एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टी होती है। कुटजा शरीर में ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन कम करता है, जिससे यह टाइप टू मधुमेह के पेशेंट के लिए फ़ायदेमंद है। नीम नीम से मरीज के शरीर में बिगड़ा हुआ ग्लूकोज कंट्रोल करता है। ग्लूकोज के कारण होने वाले ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस में नीम काम करता है। चीनी को पचाने में स्ट्रांग है। नीम से खून पतला होता है। गुरमर गुरमर से शरीर की पाचन संस्था ठीक होती है। आंतों द्वारा ग्लूकोज पर नियंत्रण होता है। हमारे पैनक्रियाज में नए सेल निर्माण के साथ इंसुलिन तैयार होता है। करेला करेला इंसुलिन से कार्य क्षमता बढ़ाता है। इसका इस्तेमाल एक नेचुरल स्टेरॉयड के रूप में किया जाता है। करेले में केराटिन नाम का रसायन है। हमारा खून साफ, किडनी, लीवर भी साफ करता है, इम्यूनिटी पावर बढ़ाता है। करेला इंसुलिन को एक एक्टिव करता है। शुगर के कारण दृष्टि को कमज़ोर होने से भी रोकता है। जामुन के बीज diabetes में शुगर पेशेंट में अमृत है। ग्लूकोज को पचाने के लिए पैनक्रियाज एक हार्मोन रिलीज करता है जिसे इंसुलिन कहते हैं। मधुमेह बीटा सेल के निष्क्रिय हो जाने के कारण होता है। जामुन के बीज इंसुलिन बनाता है। diabetes एक में अनुवंशिक होता है, दूसरा कुछ लोगों के गलत लाइफस्टाइल, खान पान के कारण यह बीमारी घर तक आती है, उसे diabetes टू वाला बोलते हैं।
तो devil tree non insulin dependent diabetes के इलाज में अल्फा ग्लूकोसिडेज इनहिबिटर्स का उपयोग करते हैं। ममेजावा एक natural anti inflammatory, anti cancer और यकृत का रक्षण गुणधर्म है। पेशाब द्वारा शरीर के बाहर जाने वाले ग्लूकोज पर कंट्रोल मिलता है। काला जीरा शरीर में इंसुलिन का कार्य बढ़ाकर खून में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ाता है। ये एंटीऑक्सीडेंट, एंटी हाइपर गुण है। diabetes में वो काम करता है। काला जीरा diabetes की diabetes और कैंसर जैसी बीमारी को रोकता है। ब्लड में हीमोग्लोबिन बढ़ाता है। अब Madhunil Amrut churna कैसा लेना है तो दिन में दो बार आप ले सकते हो। पहला सुबह नाश्ते से पहले और रात के सोते समय लेना है। हर महीना ब्लड शुगर चेक करके लेना है। बाद में इसका डोज बदल सकते हो आप। इंसुलिन की लगान इंसुलिन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऐसा हमारा Madhunil Amrut churna और टैबलेट है। हर एक diabetes के मरीजों के लिए अमृत चूर्ण और टैब टैबलेट बनाया है। ये आपको कैसा लगा उसका रिप्लाई देना, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।